नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की जुबान एक बार फिर फिसल गई। ताजा मामले में बाइडेन नवलनी की पत्नी का नाम गलत बोल गए। हालांकि व्हाइट हाउस ने इस पर टिप्पणी नहीं की है। दरअसल रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के सबसे बड़े विरोधी एलेक्सी नवलनी की मौत के छह दिन बाद बाइडेन ने उनकी पत्नी यूलिया और बेटी दाशा से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने नवलनी की पत्नी यूलिया को योलांडा कह दिया। मुलाकात के बारे में जानकारी देते हुए बाइडेन ने कहा, नवलनी की पत्नी और बेटी के साथ हुई मुलाकात के दौरान मैंने दोनों से कहा कि नवलनी बहुत बहादुर थे। पुतिन एलेक्सी की मौत के जिम्मेदार हैं। हम 24 फरवरी 2024 को पुतिन के खिलाफ प्रतिबंध लगाएंगे। लेकिन एक बात तो साफ है कि योलांडा, सही नाम यूलिया, वो लड़ाई जारी रखेंगी जो नवलनी लड़ रहे थे, इसलिए हम हार नहीं मानेंगे। नवलनी की मौत 16 फरवरी को रूस की सबसे खतरनाक जेल पोलर वुल्फ में हुई थी। यह पहली बार नहीं जब बाइडेन ने किसी का नाम गलत लिया हो। उनकी याददाश्त पर कई सवाल उठ चुके हैं। अमेरिकी मीडिया न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक कुछ दिन पहले बाइडेन ने याददाश्त के आरोपों का खंडन करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान गाजा को लेकर सवाल पर हमास का नाम भूल गए। इसके बाद मिस्र के नेता अब्देल फतह अल सीसी को मैक्सिको राष्ट्रपति बता बैठे। इसके पहले नेवादा में डेमोक्रेटिक पार्टी के दौरान बाइडेन ने कई मिनट तक फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति फ्रेंकोइस मिटरेंड से बातचीत का जिक्र किया था। फ्रेंकोइस का उन्नीस सौ छियानवे में निधन हो चुका है। इतना ही नहीं, वो फ्रांस को जर्मनी भी बोल गए थे। 2022 में बाइडेन डेमोक्रेटिक पार्टी के एक टाउन हॉल में पहुंचे थे। यहां स्पीच के दौरान उन्होंने अपनी ही पार्टी के सांसद का नाम लेकर उन्हें तीन बार स्टेज पर इनवाइट किया था। इस सांसद का निधन हो चुका था। इसके बाद बाइडेन ने माफी मांगी थी। बाइडेन अमेरिकी संसद में हुई हिंसा की तारीख भूल गए थे। वो 6 जनवरी की जगह 6 जुलाई बोल गए थे। उन्होंने कहा था, 6 जुलाई को जो कुछ हुआ उसका इंटरनेशनल लेवल पर जो असर हुआ था उसे आप समझ ही सकते हैं। इसी भाषण में उन्होंने जहां यूक्रेनियन बोलना था वो उसे ईरानियन बोल गए थे। दरअसल 2020 में हुए राष्ट्रपति चुनाव में ट्रंप की हार हुई थी। उनके समर्थकों ने हार स्वीकार नहीं की थी। इसके बाद समर्थक 6 जनवरी 2021 को अमेरिकी संसद कैपिटल हिल में घुस गए थे। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।